तो दोस्तों हैप्पी न्यू ईयर एंड इस वीडियो में जो हम प्रीमियर लीग का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा आर्सेनल वर्सेस मैनचेस्टर सिटी के बीच। मैच का वेन्यू होगा आर्सेनल, शाम को 6 पीएम पे मैच स्टार्ट होने वाला है। तो दोस्तों मैनचेस्टर सिटी आप जानते होंगे प्रीमियर लीग का one of the best club है, डिफेंडिंग चैंपियन है और इस सीजन भी वन ऑफ द फेवरेट्स है प्रीमियर लीग टाइटल जीतने के लिए। इनका मैच है आर्सेनल से, जो अभी रिसेंटली बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव परफॉर्मेंस कर रहा है और आर्सेनल को भी आप top five six Premier League clubs में काउंट कर सकते हैं। हिस्ट्री बहुत ज़्यादा अच्छी है आर्सेनल की भी। अगर मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाऊं तो फिलहाल आप देखेंगे नंबर वन पोजीशन में एज एक्सपेक्टेड वैसी ही परफॉर्मेंस कर रही है मैन सिटी। बीस में सोलह जीती है, दो ड्रॉस दो लॉसेस, सबसे ज़्यादा लीग में बीस मैचेस में इक्यावन गोल मार दिए हैं, सबसे कम सिर्फ बारह गोल इन्होंने कंसीड किया, यानी कि बेस्ट अटैक है इनका और बेस्ट डिफेंस भी इनका ही है और फिफ्टी इनके पॉइंट है। अभी जो इनके राइवल्स है ना चेल्सी और लिवरपूल, इनसे सिटी आठ या नौ पॉइंट्स की लीड ले चुका है और पेप गार्डियोला भी ये जानते हैं जो सिटी के मैनेजर हैं, अगर यहाँ एक दो मैचेस उनके अच्छे नहीं जाते, यहाँ से पॉइंट्स ड्रॉप होते हैं तो चेल्सी हो गई, लिवरपूल हो गए, दोनों इनको कैच करने में केपेबल है। तो इस वजह से भी ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट होगा मैन सिटी के लिए। वो चाहेंगे जितनी ज़्यादा हो सके उतनी लीड वो ले ले लिवरपूल और चेल्सी से, जिससे कि उनका ईजी हो जाए लीग विन कर पाना। इनका मैच आर्सेनल से जो फोर्थ पोजीशन में नाइनटीन में ग्यारह जीते हैं, दो ड्रॉज हैं, छह लॉसेस हैं, अच्छे बत्तीस गोल मारे हैं, डिसेंट तेईस गोल कंसीड किए, थर्टी फाइव इनके पॉइंट है। खासतौर पे शुरुआत बहुत बहुत खराब रही थी, स्टार्टिंग तीनों मैचेस सीजन के हार गए थे। उसके बाद मिकेल अर्टेटा जो इनके मैनेजर हैं उन्होंने क्या टर्न अराउंड करा है आर्सेनल का, और अभी recently one of the best side जिस तरह की इनकी फॉर्म चल रही है आप इन्हें कह सकते हैं प्रीमियर लीग में। तो मैच बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, दोनों साइड एक दूसरे को टक्कर दे सकती है। बट अगर किसी एक टीम को अभी भी बैक करूंगा मैन सिटी को करूंगा, ऑल्दो आर्सेनल जितना भी अच्छा खेल लिया है लेकिन मैन सिटी वर्ल्ड का one of the best club माना जाता है और इनके अगेंस्ट ईजी नहीं होने वाला आर्सेनल के लिए ये मैच। बट आर्सेनल के पास होम एडवांटेज होगा, लेकिन फिलहाल मेरे अकॉर्डिंग स्लाइट फेवरेट या फेवरेट मैन सिटी इस मैच में होने वाली है। अभी मैं आपको रिसेंट फॉर्म दिखाता हूँ। लास्ट तीन मैचेस तीन लगातार विक्ट्रीज है मैन सिटी की, four nil Newcastle, six three Leicester और वन नील नैरो ब्रेंटफोर्ड। तो पिछले तीनों मैचेस अपने जीते हैं और आर्सेनल भी अपने पिछले तीनों प्रीमियर लीग मैचेस जीता है, two nil West Ham, four one Leeds और फाइव नील नॉरिच। तो यहाँ पे आप देखिए दोनों टीम्स की रिसेंट फॉर्म कितनी ज़्यादा अच्छी चल रही है। तो फिलहाल मैंने बता दिया स्मॉल लीग में मैं स्लाइट फेवरेट या फेवरेट करके मैन सिटी को ही अपनी टीम बनाऊंगा। बट अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हैं श्योरली कुछ कॉम्बिनेशन, एक दो कॉम्बिनेशन आर्सेनल फेवर के भी डालना, बिकॉज क्या भरोसा आर्सेनल अपने घर में के लिए अच्छी फॉर्म में भी है, एक अपसेट प्रोड्यूस कर दे। लेकिन स्मॉल लीग में हम मैन सिटी को ही फेवर करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। फिलहाल प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं, उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में।
वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले स्लाइट फेवरेट्स या फेवरेट्स जो मैन सिटी होने वाली है उनकी बात करते हैं। तो मेरे अकॉर्डिंग ये स्लाइट फेवरेट या फेवरेट हैं, इनके हम मैक्सिमम प्लेयर पिक करेंगे स्मॉल लीग में, यानी कि छः या सात प्लेयर मैं इनके ही पिक करूंगा और अपोनेंट के पिक करूंगा चार या ज़्यादा से ज़्यादा पांच प्लेयर्स। तो फिलहाल मैन सिटी के लिए मेंडी बाहर है, स्टोन्स एंड रॉड्री डाउटफुल है। तो इनकी इलेवन देखते हैं। एडरसन इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर है कांसलो, डियास, लपोर्ट और जिनचेंको। फिलहाल किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा, मैं मैन सिटी को करूंगा। दूसरा मैन सिटी के मैं मैक्सिमम डिफेंडर पिक करूंगा बिकॉज ये टीम सबसे ज़्यादा पोजीशन डोमिनेट करने वाली टीम है प्रीमियर लीग में, बहुत हैवी पोजीशन यहाँ पे डोमिनेट करती है और आर्सेनल यहाँ पे इस मैच में काउंटर अटैक में खेलेगी। तो अगर कोई टीम पोजीशन डोमिनेट कर रही है आप समझ सकते हैं कि उनके डिफेंडर्स कितने पासेस करते हैं, खासतौर पर उनके सेंटर बैक्स। तो फिलहाल मैं इन चार में मिनिमम तीन डिफेंडर आपको श्योरली रिकमेंड करूंगा। इनके डिफेंस में जो स्टैंड आउट ऑप्शन है वो है जाओ कैंसलो। आप इनको इस टीम का one of the best player कह सकते हैं इस सीजन का। क्या बेहतरीन फॉर्म में बंदा चल रहा है, एक गोल चार असिस्ट तो कर ही चुका है, हर चीजें कर रहा है, चांस क्रिएट कर रहा है, ऑन टारगेट लेता है, डिफेंडिंग करता है, हर चीज लपोर्ट करता है, सॉरी कैंसलो करता है। तो कैंसलो मेरी नंबर वन चॉइस है। इवन आप इनको स्मॉल लीग में तक कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। टॉप इनके बाद सेकंड और थर्ड चॉइस मेरी डियाज एंड लपोर्ट रहेंगे बिकॉज ये दोनों बहुत ज़्यादा पासेस बनाएंगे इस मैच में, और दूसरा दोनों कभी भी रैंडम हेडेड गोल लगा सकते हैं, डिफेंडिंग भी अच्छी करते हैं। तो अभी के लिए मेरी टॉप थ्री चॉइस है। ऑल्दो जिनचेंको भी अच्छे हैं, लेफ्ट बैक पोजीशन से वंडर्स कर सकते हैं, बट ये सीजन अप एंड डाउन से इनका परफॉर्मेंस रहा, कंसिस्टेंसी में कहीं ना कहीं लैक करें। लेकिन आप चाहे अगर फोर्थ डिफेंडर पिक कर रहे हैं आप इनको भी पिक कर सकते हैं, नहीं तो आप डियास या लपोर्ट में अपने अकॉर्डिंग किसी एक को ड्रॉप करके जिनचेंको पिक कर सकते हैं। फिलहाल कैंसिल ड्रॉप मत करना, ये मेरी नंबर वन चॉइस है। ऑल्दो अभी इनके साथ ऑफ द फील्ड कुछ इंसिडेंट्स वगैरह हुए हैं, बट मेरे अकॉर्डिंग अभी ये सेफ हैं, सही हैं और इस मैच में स्टार्ट करने वाले हैं। फर्नांडिनियो डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, यहाँ से भी ये गोल असिस्ट कर सकते हैं, रैंडम ऑन टारगेट लेते हैं, बट अभी दिक्कत क्या है ना, रॉड्री है नहीं। फर्नांडिनो ने लास्ट एक हफ्ते में दो या तीन मैचेस खेल लिया, अब इनकी एज भी हो गई, तो मेरे अकॉर्डिंग अगर स्टार्ट करते भी है जल्दी इनको सब्स्टिट्यूट किया जाएगा बिकॉज लेग्स इनके पास उतने नहीं बचे। तो अभी के लिए मे बी फर्नांडिनो को मैं इग्नोर करूँ, ग्रैंड लीग में ट्राई करूंगा, लेकिन आप चाहे एक पॉइंट पिक के तौर पे इनको अपनी टीम में पिक कर सकते हैं बिकॉज ये पासेस बहुत बनेंगे, ठीक ठाक डिफेंसिव वक्त हैं और ये ऐसा करके लॉन्ग बॉल भी प्रोवाइड करते हैं जिससे चांस क्रिएट के पॉइंट मिलते हैं और कभी कभी ये रैंडम ऑन टारगेट भी लेते हैं लॉन्ग रेंज से, कभी कभी वो रैंडम गोल भी चला जाता है। तो फर्नांडिनो पॉइंट लेना पिक कर सकते हैं, अभी के लिए मैं पिक नहीं करने वाला। डिब्राइना हंड्रेड परसेंट में पिक करूंगा, मैनचेस्टर सिटी का one of the best player, आप एक तरीके से लीजेंड हो गए, क्या बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, कॉर्नर किक, फ्री किक, हर चीज़ ये लेंगे, पांच गोल एक असिस्ट ऑलरेडी कर चुके हैं। ऑल्दो इंजरी के बाद थोड़े हल्के हो गए थे, बट लास्ट तीन चार मैचेस तो बहुत बहुत सॉलिड गए, तो श्योरली मैं पिक करूंगा। इन इवन आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। दूसरा मस्ट पिक प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग रहेंगे मारेज। मारेज नंबर वन मेन बात यह है कि ये पेनल्टी टेकर है, फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर है सिटी के। दूसरा गोल असिस्ट करने में केपेबल है ही, पांच गोल चार असिस्ट ये भी कर चुके हैं, तो महारेज भी मस्ट पिक रहेंगे। तीसरे मस्ट पिक प्लेयर मेरे अकॉर्डिंग रहेंगे स्टर्लिंग। स्टर्लिंग जिस तरह की फॉर्म में रिसेंटली इन्होंने पाँच छह मैचेस बहुत अच्छा इन्होंने परफॉर्मेंस किया, सात गोल एक असिस्ट कर चुके हैं, गोल स्कोरिंग फॉर्म अच्छी है, तो स्टर्लिंग भी मस्ट पिक रहेंगे। अब फोडन को भी मैं यहाँ पे श्योरली पिक करूंगा। अनफॉर्चुनेटली मुझे गुंडगॉन को ड्रॉप करना पड़ा, वैसे मैं इनको भी पिक करना चाहता था, लेकिन अब वही वाली बात है, सब हम पिक नहीं कर सकते। गुंडगॉन आपको विदाउट गोल असिस्ट भी अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, बट अभी के लिए मैं अटैकिंग ऑप्शंस पे जा रहा हूँ जो मोस्ट लाइकली गोल स्कोरर हो सकते हैं, because Gundogan back to back goal नहीं मारते, लेकिन फोडन हो गए, स्टर्लिंग हो गए, महारेज हो गए, ये बैक टू बैक तीन चार मैचेस में लगातार गोल मारने में केपेबल है। इस वजह से फोडन के साथ जाऊंगा। फोडन पिछले मैच में ब्रेंटफोर्ड वाले मैच में बेहतरीन गोल मारा, क्या लिंकअप प्ले इनका और डिब्राइना का एक साथ चलता है और अच्छी फॉर्म में भी है, तो पांच गोल तीन असिस्ट ये भी कर चुके हैं, तो फोडन भी मैं यहाँ पे श्योरली पिक करने वाला हूँ। अब अगर आप डिफेंडर दो ही पिक कर रहे हैं, कोई कोई एक ultra attacking Man City team ले आना चाहता है, टू फाइव का कॉम्बिनेशन ले आ रहे हैं, दो डिफेंडर पांच अटैकर्स, तो आप उस केस में गुंडगॉन या इनके प्लेस में बर्नार्डो सिल्वा खेलते हैं, उनको पिक कर सकते हैं। वैसे बर्नार्डो सिल्वा का सिलेक्शन बहुत आई है, बट रिसेंट फॉर्म उनकी आप देखेंगे गोल असिस्ट उनके नहीं आए पाँच छह मैचेस से, उससे पहले क्या रेड हॉट फॉर्म में थे, सात गोल एक असिस्ट थे, लेकिन पिछले पाँच छह मैचेस से उनका गोल असिस्ट नहीं आया। स्टिल वो खेलते हैं कि इंपॉर्टेंट ऑप्शन तो होंगे, मैं मस्ट पिक नहीं कह रहा हूँ। तो ये मैन सिटी की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर जो मेरे अकॉर्डिंग रहने वाले हैं, ये तीन defender Cancelo, Dias, Laporte, De Bruyne हो गए, मारेज हो गए, फोडन हो गए और स्टर्लिंग हो गए। अब आप क्या कर सकते हैं, आपको इनमें फॉरवर्ड में कोई लग रहा ना फ्लॉप जाएगा, मान लीजिए आप एज्यूम कर रहे हैं स्टर्लिंग फ्लॉप जाएगा, इसको हटाइए, सीधे सीधे गुंडगॉन पिक कर लीजिए या एक एक्स्ट्रा डिफेंडर पिक कर लीजिए जिनचेंको, या सेम वही आपको लग रहा है स्टर्लिंग अच्छा करेंगे, फोडन फ्लॉप जाएंगे, मारेज फ्लॉप जाएंगे, उसको हटा के आप एक गुंडगॉन या एक एक्स्ट्रा डिफेंडर पिक कर सकते हैं। फिलहाल ये मैन सिटी की प्रोबेबल इलेवन थी। बाकी आप समझती है मैन सिटी वाले मैच में कितना मुश्किल होता है जज कर पाना, क्योंकि ये किसी एक टीम पे एक एक प्लेयर पे रिलायंट नहीं है ये टीम, अलग अलग सोर्सेज से यहाँ पे गोल आते हैं। आप देखिएगा बर्नार्डो ने भी सात गोल मारे हैं, स्टर्लिंग ने सात मारे हैं, उसके अलावा डिब्राइना पाँच, फोडन पाँच, महारेज पाँच, तो अलग अलग यहाँ पे सोर्सेज से स्कोर आता है मैन सिटी का, तो थोड़ा सा ट्रिकी होता है इनके मैचेस। फिलहाल ये अभी तक के इनके सीजन के स्टेट है प्रीमियर लीग के, ये स्टेट आप अपने अकॉर्डिंग देख सकते हैं। बाकी अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिलाना चाहूंगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब्सक्राइबर वाला चैनल आपको मिल जाएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम बात करते हैं आर्सेनल की, तो Cedric Soares, Tomiyasu, Maitland Niles, Chambers और ओबामियांग इतने प्लेयर इनके बाहर हैं। एरॉन रेम्सडेल इनके गोलकीपर होने वाले हैं, प्रीमियर लीग के one of the best goalkeeper हैं, बहुत अच्छे सेव्स करते हैं, तो इनको मैं श्योरली रिकमेंड करने वाला हूँ इस मैच में, जहाँ पे मैन सिटी बहुत अटैक करेगी। चार इनके डिफेंडर हैं, बेन वाइट जो कि आउट ऑफ पोजीशन खेलेंगे because Tomiyasu है नहीं, तो वैसे सेंटर बैक है, इस मैच में राइट बैक खेलेंगे, पिछले मैच में भी एज अ राइट बैक खेले थे। होल्डिंग, गेब्रियल और किरण टियर्नी। अभी के लिए अगर आपको लग रहा है सिटी इनको व्हाइट वॉश करेगी, सिटी चार पांच गोल इजीली किसी भी अपोनेंट के मारने में केपेबल है अगेंस्ट, चाहे कितना भी अच्छा उनका डिफेंस हो, तो आप इनके एक भी डिफेंडर पिक मत करना बिकॉज इनके डिफेंडर्स नेगेटिव में पॉइंट दे सकते हैं। स्टिल अगर आपको चूज करना है, क्योंकि मैक्सिमम डिफेंडर मैं सिटी के ही पिक कर रहा हूँ, तो ज़्यादा से ज़्यादा एक या दो आप पिक कर सकते हैं। उस केस में मेरी टॉप टू चॉइस रहेंगे ये दोनों, गेब्रियल और टियर्नी। अब गेब्रियल क्यों, ये दोस्तों हेडर्स में इतने अच्छे हैं, हर मैच में आप देखना जो कॉर्नर सेट पीस टेकर होता है इनको टारगेट करता है और बहुत बार इनका ऑन टारगेट जाता है हेडर से। तो गेब्रियल मेरी नंबर वन चॉइस है, कभी भी हेडेड गोल लगा सकते हैं। फिर मेरी चॉइस रहेंगे टियर्नी, जिनकी रिसेंट फॉर्म अच्छी है, लेफ्ट बैक पोजीशन से अच्छा डिफेंसिव ऑफेंसिव वर्क करते हैं। बट प्रॉब्लम क्या आएगी इस मैच में क्रेडिट की, इनका क्रेडिट है नाइन, इनका है एट पॉइंट फाइव, तो टियर्नी के लिए शायद क्रेडिट ना बच पाए। तो मे बी अगर आपको डिफेंस से चूज करना है गेब्रियल के साथ आप जा सकते हैं। बाकी बेन वाइट ठीक ठाक है, लेकिन अभी इतने ज़्यादा डिफेंडर मैं इनके पिक नहीं कर रहा हूँ। झाका और पार्टी डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, दोनों में कोई भी अच्छे डिफेंसिव पॉइंट दे सकते हैं, पूरा लक पे डिपेंड करता है। तो मे बी अपने अकॉर्डिंग आप चूज कर सकते हैं, अगर आपको एक डिफेंसिव मिडफील्डर ले आना है तो इन दोनों में कौन ज़्यादा पॉइंट देगा, थोड़ा लक पे वाइज आता है। बट इनमें थोड़ा ज़्यादा अटैक झाका करते हैं, थोड़ा बॉक्स टू बॉक्स आगे जाते हैं, लेकिन जो पार्टी है वो थोड़ा ज़्यादा डिफेंडिंग वर्क ही करते हैं। तो ये वाला कॉल अपने अकॉर्डिंग ले लेना। मे बी अगर मेरे को चूज करना मैं स्लाइटली झाका के साथ जाऊंगा, देन पार्टी के साथ जाऊंगा, या मैं हो सकता है किसी को भी इनमें पिक ना करूँ इस मैच में। फिलहाल साका बहुत अच्छी फॉर्म में, इन फॉर्म है, सिलेक्शन आई है, श्योरली पिक करूंगा, पांच गोल चार असिस्ट कर चुके हैं। साका मेरे अकॉर्डिंग मस्ट पिक रहेंगे और अच्छे डिफेंसिव पॉइंट भी देते हैं। ओडीगार्ड, स्मिथ रो, ये सब अच्छी फॉर्म में चल रहे, बट सब पिक नहीं कर सकते बिकॉज मैक्सिमम प्लेयर्स में सिटी के पिक कर रहा हूँ और क्रेडिट प्रॉब्लम भी आएगी। तो I think Odegaard, Smith Rowe में स्मिथ रो को पिक करूंगा। पिछले तीन बैक टू बैक मैचेस में तीन स्कोर है इनके, मतलब तीन गोल है और तीनों इन्होंने एज अ सब्स्टिट्यूट किए थे और इस सीजन के इनके टॉप स्कोरर है, आठ गोल दो असिस्ट के साथ। तो जिस तरह की ये फॉर्म में स्मिथ रो आज स्टार्ट भी करेंगे, पहले मार्टिनेली स्टार्ट कर रहे थे लेकिन आज एक्सपेक्टेड है स्टार्ट करेंगे, तो स्मिथ रो को मैं श्योरली पिक करूंगा अलॉन्ग साइड बुकायो साका। अब ओडीगार्ड मैं पिक करना चाहता था बट क्रेडिट प्रॉब्लम हो रही है, हाफ क्रेडिट कम पड़ रहा था, इस वजह से मैं इनको पिक नहीं कर पाया। इनकी रिसेंट फॉर्म अच्छी है, इन्होंने पिछले मैच में दो तीन असिस्ट एक गोल भी किया था और बैक टू बैक मैचेस में मतलब इनका असिस्ट वगैरह आया है, अच्छी फॉर्म है, डिफेंसिव पॉइंट भी देते हैं, बट अनफॉर्चुनेटली क्रेडिट प्रॉब्लम की वजह से मैं पिक नहीं कर पाया। हाफ क्रेडिट बचेगा, इनको पिक आप कर सकते हैं किसी ऐसे प्लेटफॉर्म में खेल ले जहाँ क्रेडिट प्रॉब्लम नहीं है, तो आप ओडीगार्ड को श्योरली पिक कर सकते हैं। लाकाजेट प्लेयर अच्छा है, मेन बात है पेनल्टी लेगा, लेकिन दिक्कत क्या है अगर गोल असिस्ट नहीं आया उतने फैंटेसी पॉइंट नहीं देंगे, तो अभी के लिए मैंने पिक नहीं किया और सिलेक्शन भी इनका कम है। लेकिन अगर गोल आ गया लाकाजेट का, आपका ओपोनेंट नहीं लाया, आपने पॉइंट लेके पिक किया तो क्लीन स्वीप भी करवा देगा। फिलहाल मैंने पिक नहीं किया है, आपको पिक करना है, मे बी आपको स्मिथ रो साका में किसी एक को सेक्रीफाइस करके लाकाजेट पिक करना पड़ेगा, या आप अपने अकॉर्डिंग कॉल लेना। फिलहाल मैंने पिक नहीं किया, मैं इनसे ऊपर ही साका और स्मिथ रो को प्रेफरेंस दे रहा हूँ। तो ये आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन थी। लगभग सभी चीजें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। मस्ट पिक प्लेयर फिर से बता दूं तो रैम्सडेल हो गए, साका हो गए, स्मिथ रो हो गए, मेरे अकॉर्डिंग ये तीन मस्ट पिक प्लेयर हैं। चौथा प्लेयर आपका कॉल है गेब्रियल टियर्नी में एक डिफेंडर पिक कर सकते हैं, झाका पार्टी में किसी एक, या क्रेडिट बचता है ओडीगार्ड को पिक कर सकते हैं। पॉइंट लेना है लाकाजेट पे पॉइंट ले सकते हैं, स्मिथ रो या साका में किसी को एक को अपने लक के अकॉर्डिंग ड्रॉप करके।
फिलहाल ये इनके इस सीजन के स्टेट हैं प्रीमियर लीग के। अभी के लिए जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक टू वन या एक two nil Man City victory के साथ जा रहा हूँ। मेरे अकॉर्डिंग मैन सिटी यहाँ पे फेवरेट है, बट आर्सेनल अपने घर में इनको हरा सकती है, ये मैं बार बार कह रहा हूँ। तो ग्रैंड लीग में कुछ कॉम्बिनेशन आर्सेनल को फेवर करके जरूर ले जाना और ड्रॉ वाले कॉम्बिनेशन भी जरूर ले जाइएगा। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर रैम्सडेल मैंने लिए, तीन सिटी के टॉप डिफेंडर लपोर्ट, कांसलो और डियास लिए, और मैंने गेब्रियल मैगलियस लिए यहाँ पे 8.5 के। इनके प्लेस में आप मिडफील्ड में झाका, थॉमस पार्टी या क्रेडिट बचता है ओडिगार्ड ले सकते हैं। यहाँ डिब्राइना है, महारेज है, स्टर्लिंग है और फोडन है। अब मैं लेना तो गुंडगॉन को भी चाहता था, बट सब पिक नहीं कर सकते, आपको गुंडगॉन लेना है। इनमें से किसी एक डिफेंडर लपोर्ट डियाज में एक को हटा के एक एक्स्ट्रा में अगर आपको लग रहा है अटैकर गुंडगॉन भी अच्छा करेंगे उनको पिक कर सकते हैं। बाकी स्मिथ रो है और साका है। अब सबसे डिफरेंट टास्क है कैप्टन वाइस कैप्टन सही चूज करना, बिकॉज ये चारों बेस्ट ऑप्शन है सिटी के लिए। इनमें से कोई भी स्कोर कर सकता है, कोई भी असिस्ट कर सकता है कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। और अगर आपको लग रहा टू वन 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 या आर्सेनल अच्छा करेगी, आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टनसी में इंक्लूड कर सकते हैं। तो बहुत ज़्यादा टफ कॉल होने वाला है कैप्टन वाइस कैप्टनसी का। हाँ, डिफेंस से कैंसिल भी है, तो कैप्टन वाइस कैप्टन अपने अकॉर्डिंग चूज करना। मेरी चॉइस जाननी है, मे बी मैं डिब्राइना फोडन को प्रेफरेंस दूं, आप डिब्राइना महारेज या फोडन महारेज या डिब्राइना स्टर्लिंग फोडन स्टर्लिंग ऐसे अपने अकॉर्डिंग प्रेफरेंस दे सकते हैं, या डिब्राइना साका फोडन स्मिथ रो ऐसे करके आप अपने according captain vice captain choose कर सकते हैं। मैंने बाकी सब चीज़ें समझा दी, अब ये वाला थोड़ा सा आपको अपने अकॉर्डिंग कॉल लेना है। तो फिलहाल ये थी डेमो रफ टीम। अब इस मैच की जो भी फाइनल स्मॉल लीग टीम होगी, लाइनअप आने के बाद आपको Telegram Channel में मैं पोस्ट कर दूंगा, उसका लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।